मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग। तो मार्केट के अंदर हमें गैप डाउन नजर आ रहा है, तो अगर मार्केट आसपास ओपन होता तो अच्छी बात होती, लेकिन अभी भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि हमारा प्लान थोड़ा सा बाइंग करने का है, क्योंकि नीचे कोई स्टॉप लॉस नहीं, अपर साइड ये वाले सेलर को मार्केट टारगेट कर सकता है। तो यहाँ से कोई शार्प सेलिंग नहीं आना चाहिए या फिर कह लीजिए ज़्यादा डिस्टेंस नहीं होना चाहिए, तब तक हम थोड़ा सा बाय करने का मार्केट के अंदर प्लान बना रहे हैं। अगर डिस्टेंस ज़्यादा हो जाता है फिर हमें देखना पड़ेगा कैसे हम काम करेंगे। ऐसा ही nifty के अंदर, nifty में तो ज़्यादा बड़ा गैप डाउन नहीं है, आसपास ही है, तो मार्केट चला जाना चाहिए। तो देखते हैं मार्केट में किस प्रकार का कैंडल बनता है, ज़्यादा तेज़ सेलिंग नहीं होना चाहिए, तब तक हम थोड़ा सा मार्केट के अंदर बाय करने का ही प्लान बना रहे हैं। तो देखते हैं मार्केट कैसा ओपन होता है। यहाँ पे देखिए मार्केट में कंटिन्यू सेलिंग आ रहा है, तो हमें यहाँ पे पोजीशन बनाना पड़ेगा, थोड़ा सा हमें वेट करना पड़ेगा, क्योंकि मार्केट में कंटिन्यू सेलिंग आ रहा है तो हम ये भी नहीं सोच सकते कि मार्केट ऐसे रिकवरी हो जाएगा, और ऐसा भी प्लान नहीं बनाया जा सकता कि मार्केट गिर जाएगा, क्योंकि नीचे ऐसे कोई स्टॉप लॉस नहीं जिसको हम देखते हुए पोजीशन बना पाएँ। तो थोड़ा वेट करना पड़ेगा। अगर ये रिकवरी दिखाएगा तो बहुत ही अच्छा बात है कि हम यहाँ पे ट्रेड कर पाएंगे, लेकिन रिकवरी इसे अच्छा खासा दिखाना चाहिए, डायरेक्टली यहाँ पे टारगेट करना ठीक नहीं रहेगा अपर साइड के स्टॉप लॉस को, क्योंकि उनको बहुत अच्छा प्रॉफिट नज़र आ चुका हुआ, तो हो सकता है वो अपना पोजीशन काट के कभी भी भाग सकते हैं। चलिए हम यहाँ पे पोजीशन बनाना शुरू कर देते हैं। मार्केट के अंदर थोड़ा सा मैं वेट तो ये कर रहा था कि मुझे कोई बाइंग साइड का ट्रेड मिल जाए, लेकिन मार्केट के अंदर मुझे वो स्ट्रेंथ नज़र नहीं आ रही जिसके अकॉर्डिंग हम ये प्लान बनाए कि मार्केट को ऊपर चला जाना चाहिए। थोड़ा हो सकता है कि मार्केट में ये ब्रेकआउट हो जाए, तो पॉसिबिलिटी ब्रेकआउट कितना होता है उसके ऊपर डिपेंड करेगा। तो अभी के लिए अपना पोजीशन बनाना मैं शुरू करता हूँ। थोड़ा सा रिस्की हो जाएगा अगर मार्केट में ये ब्रेकआउट हो जाता है। ब्रेकआउट यहाँ पे किसी भी हालत में नहीं होना चाहिए। nifty ने तो अच्छा काम किया, ये वाले सेलर मार्केट ने निकाल दी, इसके अकॉर्डिंग हम बाइंग सेलिंग दोनों कर सकते हैं। लेकिन Bank nifty में थोड़ी सी वीकनेस ज़्यादा है, तो यहाँ पे हम बाय करने का तो प्लान नहीं बना सकते, हम यहाँ पे सेलिंग में जाना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम सिक्स हंड्रेड क्वान्टिटी को बाय कर लेते हैं। उसके बाद अपना यहाँ पे थोड़ा सा देखते रहते हैं, अभी तो सेलिंग कंटिन्यूशन में आ रहा है तो कोई दिक्कत होने वाली है नहीं। तो यहाँ पे हम सेकंड पोजीशन भी बना लेते हैं, सिक्स हंड्रेड क्वान्टिटी को बाय कर लेते हैं। उसके बाद अपना यहाँ पे nifty का भी चलने लगा है, तो इसमें भी हम पोजीशन बना लेते हैं, सिक्स हंड्रेड क्वान्टिटी यहाँ पे बाय कर लेते हैं। तो अभी अपने फोर्टीन एटीन थाउजेंड के अराउंड लॉस नज़र आ रहा है, तो थोड़ा सा ये रिकवरी नहीं होना चाहिए था, मुझे लगा कि ये कंटिन्यूशन में जाएगा। अगर ये रिकवरी हो जाता है तो बड़ी ही ज़्यादा समस्या यहाँ पे क्रिएट कर देगा मार्केट हमारे लिए। रीज़न क्या है कि अगर इस लेवल का ब्रेकआउट होता है और मार्केट थोड़ा बहुत आसपास चला जाता है, फिर मार्केट इस लेवल को टेस्ट करेगा, फिर उनतालीस दो सौ आसपास आ जाएगा, जो कि लेवल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, मार्केट उसको टेस्ट करने के लिए जा सकता है। तो प्रॉब्लम ये वाली थी, लेकिन मार्केट में बार बार कंटिन्यूशन का कैंडल नज़र आ रहा था, तो मैं यहाँ पे सोच रहा था कि मार्केट नीचे निकल जाएगा। हालांकि अभी अपना मार्केट के अंदर थोड़ा सा लॉस ज़्यादा निकलने लगा है, लेकिन अब यहाँ पे प्लान नहीं बनाया जा सकता कि इस पोजीशन को काट के कॉल साइड में चले जाएं, क्योंकि 42,000 के अराउंड ये लॉस booking करना पड़ेगा और फिर जाकर कॉल साइड में पैसा बने या ना बने कोई गारंटी नहीं है। क्योंकि मैं सोच रहा था कि मार्केट में ये वाला सेलिंग हुआ, उसके बाद अगर ये छोटा मोटा ब्रेकआउट पहले दिखा देता तो मैं भी यहाँ पे बाय करने का प्लान बना सकता था, लेकिन मार्केट बार बार नीचे जा रहा था तो मैंने सोचा कि मार्केट ऐसा करने वाला है कि मार्केट में ये शार्प सेलिंग हुआ, उसके बाद दोबारा से किसी ने पैसा लगाया और मार्केट को नीचे ले जाना चाहता है। मेरा सिंपल सा प्लान था, लेकिन मार्केट ने थोड़ा सा ये ओवर कॉन्फिडेंट होकर मैंने यहाँ पे ट्रेड किया, इसी कारण ये कैंडल का लॉस मुझे नजर आ रहा है। कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अब यहाँ पे ट्रेड क्यों बनाया गया वो मैं आपको बता देता हूँ। हालांकि यहाँ पे मेरा प्लान था कि बाय मैं यहाँ पे करूँ, लेकिन ऊपर वाले स्टॉप लॉस यहाँ से हम टारगेट कर नहीं पाएंगे। मार्केट ने ये शार्प सेलिंग भी दिखाया, अगर छोटा मोटा सेलिंग होता इसी में रिकवरी करके दिखा देता तो हम फिर भी थोड़ा सा सेंटीमेंट को समझने की कोशिश करते। दूसरा रीज़न है कि nifty अपने आप को पहले ही जो ऊपर के स्टॉप लॉस है वो निकाल चुका है, तो ये दोबारा से नीचे आ सकता है। और इसके साथ Bank nifty अपने आप में ही नेगेटिव है, तो ये अपने आप को नेगेटिव रख सकता है। तो इसलिए मैं यहाँ पे चांस नहीं लेना चाहता था कि Bank nifty के अकॉर्डिंग मैं बाय करूँ, क्योंकि अपना ज़्यादा पैसा वो Bank nifty में नहीं लगता है, nifty के अकॉर्डिंग बहुत कम पैसा लगता है। <clears throat> तो अभी अपना सेलिंग आना लग जाएगा, अगर इस कैंडल को क्रॉस हो जाए तो प्रोबेबिलिटी बढ़ जाएगी, अदरवाइज अगर ये ब्रेकआउट होता है तो मार्केट ऊपर जाएगा। वैसे तो मैं आपको नॉर्मली कहता हूँ कि ब्रेकआउट के बाद मार्केट को नीचे आना चाहिए, लेकिन ब्रेकआउट कहाँ पे हो रहा है वो आपको देखना चाहिए। देखिए मार्केट ने क्या किया, सेलिंग हुआ, रिट्रेसमेंट हुआ, हो सकता है दूसरे लोग यहाँ पे सेलिंग करें। ऐसी सिचुएशन में अगर ब्रेकआउट होता है तो क्या मतलब बनता है कि यहाँ पे किसी ने सेलिंग किया, अब उनके मार्केट एसएल खाएगा। अगर उनके एसएल खाना शुरू हो गया तो मार्केट यहाँ तक आ, आ जाएगा, और यहाँ तक आएगा तो फिर छोटा मोटा रिजेक्शन लेगा तो मार्केट ऊपर जाएगा, और अगर डायरेक्टली ब्रेकआउट देगा तो भी हमारा लॉस होगा। तो ये प्रोबेबिलिटी मार्केट के अंदर कभी कभी बन जाती है, और अगर रेंज बाउंड हुआ तो भी काम चल जाएगा। तो अभी तो अपना कोई ज़्यादा लॉस नज़र नहीं आ रहा है, लेकिन हो सकता है यहाँ पे हमें ब्रेकआउट नहीं मिलना चाहिए। ब्रेकआउट मैं किसी भी कारण यहाँ पे चाहता ही नहीं हूँ कि ब्रेकआउट मार्केट में हो, और nifty भी थोड़ा सा नेगेटिव रहे तो ही अच्छा रहेगा हमारे लिए, क्योंकि ये Bank nifty को ऊपर ले जा सकता है। हालांकि Bank nifty अपने आप में ही नेगेटिव है, लेकिन हो सकता है कि अगर ऊपर चलने लगे तो दोनों ही साथ के साथ में भागने लगे। थोड़ा वेट करते हैं, अपना अभी 16,000 के राउंड लॉस नज़र आ रहा है। अगर ये सेलिंग आ जाएगा तो फिर तो हम सही हो सकते हैं यहाँ पे, और अगर सेलिंग नहीं आता तो फिर ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी। अभी अपना थोड़ा बहुत मार्केट के अंदर प्रॉफिट चलने लगा, जो कि अच्छी बात है, क्योंकि अचानक से जब मार्केट के अंदर लॉस चलने लगता है तो वहाँ पे लॉस हो भी सकता है। अब इसने ब्रेकडाउन दे दिया तो अब हमारा काम बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होने वाली। थोड़ा वेट करते हैं, अभी तो अपना प्रॉफिट चलना ही शुरू हुआ है, 23,000 के अराउंड, 25,000 के अराउंड वेट करेंगे। यहाँ पे देखिए अपनी पोजीशन में 68,000 के अराउंड प्रॉफिट चलने लगा है, मार्केट के अंदर कंटिन्यू सेलिंग नज़र आ रहा है, तो जस्ट हमें वेट करना होगा। ऑलमोस्ट अपने टारगेट के आसपास है। जिस प्रकार का सेलिंग मार्केट के अंदर नज़र आ रहा है उस लेवल का मार्केट के अंदर प्रॉफिट नहीं हो पा रहा, तो थोड़ा सा वेट करेंगे, देखते हैं।
अभी तो थोड़ा बहुत ग्रीन कैंडल बनाने लगा है। अब इसमें परेशान होना तो नहीं चाहिए क्योंकि मार्केट के अंदर सेलिंग बहुत ही अच्छा आ रहा है यहाँ पे, तो ऐसे तो रिकवरी नहीं करना चाहिए, लेकिन जब नीचे कोई एसएल नहीं होते तो हो सकता है थोड़ा बहुत हमें मार्केट में परेशानी देखने को मिले। तो थोड़ा वेट करते हैं सिक्सटी थाउजेंड के राउंड, और nifty भी एक सपोर्ट के आसपास आया हुआ है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए, बन जाना चाहिए टारगेट, उम्मीद तो मैं यही कर रहा हूँ। और ऐसा मुझे कोई भी कैंडल यहाँ पे नहीं चाहिए, बड़ा सा ग्रीन कैंडल वो हो जाएगा तो दिक्कत हो जाएगी, थोड़ा सा वेट करते हैं। तो यहाँ पे हमें अपनी पोजीशन को काटना पड़ेगा, तो पहले मैं अपनी पोजीशन को काट लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको रीज़न एक्सप्लेन करूँगा, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि मार्केट अब और भी नीचे जाएगा। तो पहले अपनी पोजीशन को हम काट लेते हैं, उसके बाद अपना फाइनल पोजीशन भी काट लेते हैं। तो यहाँ पे थर्टी फोर थाउजेंड के अराउंड हम प्रॉफिट बना पाए। अब देखिए मार्केट में यहाँ से हो रहा है पॉसिबिलिटी रिकवरी का, तो हमें यहाँ पे जल्दी से कॉल साइड में जाना पड़ेगा। सिक्स हंड्रेड क्वान्टिटी को यहाँ पे हम बाय कर लेते हैं, उसके बाद अपना यहाँ पे सेकंड पोर्शन बनना चाहिए, सिक्स हंड्रेड क्वान्टिटी यहाँ पे बाय कर लेते हैं, और उसके बाद अपना यहाँ पे फाइनल nifty का पोर्शन बनना चाहिए, सिक्स हंड्रेड क्वान्टिटी यहाँ पे बाय कर लेते हैं। अभी देखिए इस प्रकार की सिचुएशन मैं आपको समझाता हूँ कि ये मैंने क्यों किया, रीज़न क्या है इसका, कि मार्केट के अंदर ये वाली जो वीकनेस थी इसके कारण हम ये क्या नहीं सोच रहे थे कि मार्केट को ऐसे रिकवरी यहाँ से करना चाहिए। इसी वजह से हमें मार्केट में थोड़ा सा सेलिंग आने लगा, तो हमने यहाँ पे थोड़ा सा सेलिंग का फोकस किया। हालांकि मार्केट में अगर यहाँ पे भी ब्रेकआउट हो जाता तो मैं यहाँ पे भी बाय करने का प्लान बना सकता था। अब मार्केट देखिए, ये तो सेलिंग किया मार्केट के अंदर, लेकिन ये जो सेलिंग में पैसा बना के दे नहीं रहा है मार्केट, बार बार नीचे जाता है लेकिन टारगेट के आसपास नहीं पहुंच पा रहा है, और दोनों के पास एक अच्छा खासा सपोर्ट है, और नीचे यहाँ पे अगर मार्केट जाएगा तो प्रोबेबिलिटी मुझे कम नज़र आ रही है कि मार्केट में ज़्यादा बायर यहाँ पे आएंगे, जिस प्रकार का ये सेलिंग मार्केट ने बनाए। अगर ये होल्ड नहीं करता और थोड़ा सा फास्टली निकलता तो मैं मान सकता था, लेकिन ये जो इसने ब्रेकडाउन देखकर फिर से रिकवरी दिखाना शुरू किया ना, मुझे लगता है कि मार्केट में यहाँ पे एक रिकवरी पॉसिबल होगा या एक रेंज बाउंड मार्केट होगा, क्योंकि nifty के पास भी बहुत अच्छा सपोर्ट है और ये पहले से अपने आप में पॉजिटिव खड़ा हुआ है। तो अभी हमें अपना एक positive candle sorry positive trade लेना जरूरी था, तो इसलिए मैंने अपनी सेलिंग साइड को पोजीशन को काट दिया। हालांकि यहाँ पे अच्छा खासा टारगेट बार बार रीच हो रहा था, लेकिन अब वो प्रोबेबिलिटी थोड़ी सी मुझे कम नज़र आ रही है। या तो Bank nifty एक रेंज बाउंड में जाएगा और nifty पॉजिटिव जाएगा, या फिर ये दोनों अच्छा खासा रिकवरी यहाँ पे दिखाएंगे। तो इस प्रकार की मुझे पॉसिबिलिटी नज़र आ रही थी, इसलिए मैंने यहाँ पे पुट साइड की पोजीशन को काट कर कॉल साइड में चला गया हूँ।
तो ऐसा नहीं कि हम पुट साइड में लॉस लेके निकले, यहाँ पे हम ना कुछ ना कुछ प्रॉफिट बनाए तब जाकर यहाँ पे हम call साइड में शिफ्ट हो गए हैं, क्योंकि अपना यहाँ पे रिस्क कुछ नहीं है। यहाँ पे देखिए अपना जो प्रॉफिट है एक लाख टेन थाउजेंड के अराउंड नजर आ रहा है और मार्केट में थोड़ा बहुत मोमेंटम आने के बाद एक रिट्रेसमेंट हुआ है। तो आप ये कह सकते हो सर आप यहाँ पे आपका टारगेट मिल चुका है, आप यहाँ से निकल सकते हो। लेकिन ये जो टारगेट था ये इसलिए मिल रहा है क्योंकि हमने पुट के अंदर भी कुछ पैसा बनाया था। अब हमने call के लिए अलग रिस्क रिवार्ड मेंटेन कर रहे हैं, तो यहाँ पे हम थोड़ा बहुत मार्केट के अंदर और भी प्रॉफिट निकालने की कोशिश करेंगे। और मार्केट में ऐसा कोई चार्ट नहीं बना कि यहाँ से दोबारा से हमें सेलिंग देखने को मिले, तो थोड़ा वेट किया जा सकता है। जब दोबारा ये हाई वगैरह को क्रॉस करने लग जाएगा तब हम इस लेवल के आसपास आएगा मार्केट, निकल जाएंगे। तो थोड़ा बहुत मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मार्केट के अंदर मुझे और प्रॉफिट मिल जाए, तो जस्ट वेट करते हैं। अभी अपना ठीक ठाक मार्केट के अंदर प्रॉफिट चलने लगा है। तो यहाँ पे देखिए अपना 75,000 के अराउंड प्रॉफिट चल रहा है, लेकिन मार्केट थोड़ा सा रिकवरी दिखाना शुरू तो कर चुका है, लेकिन वो वाला रिकवरी मुझे नज़र नहीं आ रहा क्योंकि मार्केट में थोड़ा सा सेलिंग ज़्यादा आ गया है। तो मैं यहाँ पे निकलने की कोशिश करूँगा। हालांकि अपना यहाँ पे टारगेट रीच हो चुका था, 1 लाख के आसपास चले गए थे, लेकिन अब यहाँ पे देखिए मार्केट साइडवेज सा नज़र आ रहा है, ऊपर नीचे कर रहा है। पहले तो मैं वेट कर रहा था कि एक बड़ा टारगेट यहाँ पे मैं अप्रोच कर पाऊँ, जिस प्रकार का मार्केट था कि मार्केट में इस लेवल के आसपास मैं अपना प्रॉफिट booking करूं, लेकिन मार्केट ने सेलिंग थोड़ा सा ज़्यादा दिखा दिया। यहाँ पे अच्छा खासा अपना प्रॉफिट चल रहा था। अब ये जो वाला, जो वाला सेलिंग आया ये थोड़ा बहुत मार्केट को साइडवेज या कंटिन्यू ले जा सकता है। तो ऑलरेडी हमने यहाँ पे पुट साइड में कुछ पैसा बना रखा है, call साइड में दोबारा से कुछ पैसा बनाए, तो यहाँ पे ज़्यादा हम रिस्क लेने वाले हैं नहीं, यहाँ पे ज़्यादा सरदर्द वाला मार्केट हो चुका है, तो इसलिए हम निकल जाएंगे। और nifty ने भी एक अच्छा खासा मोमेंटम किया था, लेकिन इसने भी डाउन साइड चलना शुरू कर चुका है, तो हो सकता है थोड़ा बहुत ही दोबारा से नीचे आना शुरू करे तो हमारा प्रॉफिट अच्छा खासा कम हो जाएगा और फिर मार्केट ज़्यादा ही टाइम ले लेगा अगर रिकवरी करता है, और अगर सेलिंग में चला जाएगा तो और भी ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। इसलिए हम यहाँ पे अपना प्रॉफिट booking करके भाग जाते हैं। बड़ा ही ऊपर नीचे का मोमेंटम रहा आज के दिन। खैर कोई बात नहीं, जैसा भी मौका मिला अच्छा काम बना कि मार्केट में हम यहाँ पे प्रॉफिट booking नहीं कर पाए, यहाँ पे प्रॉफिट booking नहीं कर पाए, ओवरऑल बिल्कुल मिडल में आसपास हम यहाँ पे प्रॉफिट booking कर पाए। कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ऐसा ही होता है कुछ दिन। 71,000 के अराउंड हम नेट प्रॉफिट booking कर पाए। धन्यवाद।